Airforce की तैयारी करने वाले धुरंधरों, पहला चैप्टर त्रिकोणमितीय फलन लूसेंट की बुक से कंप्लीट हो चुका है। दूसरा चैप्टर स्टार्ट हो चुका है। आप भी खूब मन से पढ़िए, अपने दोस्तों को भी बताइए। Balloon maths world 3 airforce की तैयारी करा रहा है और आप पढ़ रहे हैं इसमें सेकंड चैप्टर लूसेंट की बुक से। तो त्रिकोणमितीय समीकरण के कुछ फार्मूले आपको हम पिछले क्लास में बताए थे। सबसे पहला फार्मूला है कि अगर दो साइन आपस में इक्वल हों तो थीटा इक्वल टू होगा n pi plus minus one पे पावर एन अल्फा, और यहाँ पर एन क्या है, एन एक इंटीजर है। अच्छा, अगर दो कॉस बराबर हों तो थीटा बराबर होगा two n pi plus minus alpha, जहाँ पर एन क्या है, एन एक पूर्णांक है। तो दूसरा फार्मूला ये याद कर लीजिएगा, फार्मूला याद करना पड़ता है, त्रिकोणमिति में बहुत सारे फार्मूले होते हैं, इसमें बल्कि कम है, इस चैप्टर में कम है। तो अब देखिए तीसरा फार्मूला है कि अगर दो टेन आपस में बराबर हों तो थीटा बराबर होता है एन पाई प्लस अल्फा। अगर चौथा फार्मूला देखिए, अगर sine square theta sine square alpha के बराबर हो, या cos square theta cos square alpha के बराबर हो, या tan square theta tan square alpha के बराबर हो, तो सबका अलग-अलग फार्मूला नहीं है, सबके लिए एक ही फार्मूला है, that is n pi plus minus alpha. और अगर ये चारों फार्मूले आप याद कर लिए तो दो ठो अपवाद भी याद कर लीजिए। दो ऐसी जगहें हैं जहां पर नॉर्मल फार्मूले नहीं लगाए जाते हैं, बल्कि अलग से उनका फार्मूला आपको याद करना है। जब साइन का मान वन हो और जब कॉस का मान ज़ीरो हो। देखिए जब साइन का मान वन होगा तो इसको नॉर्मल तरीके से न लगा के थीटा का अलग से फार्मूला याद कर लीजिए, वो होता है two n pi plus minus pi by two, जहां पर एन एक पूर्णांक है। और अगर कॉस का मान जीरो है, ये दो अलग से आपको तैयार कर लेना है। बस इतने ही नए फार्मूले हैं और वो सब फार्मूले काम आएंगे जो आप पिछले चैप्टर में त्रिकोणमितीय फलन में पढ़े थे। तो अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन लगाना। लूसेंट की बुक से स्टार्ट किया जाए त्रिकोणमितीय समीकरण, जो कि है सेकंड चैप्टर। त्रिकोणमितीय समीकरण का पहला पहला क्वेश्चन ये रहा। पहला क्वेश्चन है कि टू कॉस थीटा अगर वन है, टू कॉस थीटा अगर है वन, तो आपको थीटा की वैल्यू पता लगानी है। तो अगर टू कॉस थीटा है वन, तो आप यहाँ लिखेंगे ऐसे टू कॉस थीटा equal to one, तो two cos theta equal to one है अगर, तो कॉस थीटा होगा वन बाई टू को इधर ट्रांसफर कर दीजिए तो वन बाई टू। अब आपको सोचना है कि कॉस कितने का मान एक बटे दो होता है, तो कॉस साठ का मान, साठ मतलब पाई बाई थ्री, कॉस साठ का मान होता है एक बटे दो। अब आपको फार्मूला चाहिए, तो दो कॉस जब बराबर हों तो फार्मूला क्या होता है, तब थीटा बराबर होगा two n pi plus minus alpha. Alpha की जगह आपको क्या रखना होगा, पाई बाई थ्री। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है ये कि अगर कॉस थीटा बराबर हो एक बटे दो तो पहले आपको क्या सोचना है, सोचना ये है कि कॉस कितने का मान एक बटे दो होता है, तो कॉस साठ का, कॉस साठ, साठ को रेडियन में क्या लिखते हैं, पाई बाई थ्री। और अब फार्मूला याद करके काम करना है, कॉस थीटा बराबर कॉस अल्फा हो तो थीटा बराबर होता है two n pi plus minus alpha. Alpha का मतलब हो गया पाई बाई थ्री। तो अब देखा जाए कि कौन सा विकल्प, कौन सा विकल्प ऐसा है, तो देखिए two n pi plus minus pi by three, पहला पहला विकल्प ही है two n pi plus minus pi by three, तो पहले विकल्प पे टिक लगा दीजिएगा। और अब अगला question, second question, second question है टू साइन स्क्वायर थीटा अगर वन है तो थीटा की वैल्यू कितनी होगी। अब देखिए ये स्क्वायर वाला क्वेश्चन है, इसमें आपको दिख रहा है साइन स्क्वायर, तो जरा ध्यान से समझ लीजिए कि जब साइन स्क्वायर आएगा तो आपको क्या करना है। अगर आपको मिला है two sine square x is equal to one, x है कि थीटा है, एक्स है कि थीटा है, थीटा है, थीटा है, थीटा, एक्स की आदत पड़ी हुई है। टू साइन स्क्वायर थीटा अगर है वन, तो देखिए क्या करना होगा, एकदम ध्यान से समझिएगा। साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा वन बाई टू, टू को इधर ट्रांसफ़र कर दिए। अब अगर इधर स्क्वायर है तो आप स्क्वायर हटाएंगे नहीं, बिल्कुल हटाएंगे नहीं, बल्कि इधर भी आप स्क्वायर के रूप में लिख देंगे। तो वन अपान टू को वन अपान रूट टू का होल स्क्वायर लिख सकते हैं ना। वन अपान टू को क्या लिख सकते हैं, एक बटे करणी में दो का वर्ग, वन अपान रूट टू का स्क्वायर। अब सोचिए कि साइन कितने का मान वन बाई रूट टू होता है, तो साइन पैंतालीस का मान यानी पाई बाई फोर, साइन पैंतालीस का मान होता है वन बाई रूट टू, और इस पर क्या लगा हुआ है? वर्ग, तो यहाँ पर लगा देंगे वर्ग। अब अपने फार्मूलों की लिस्ट में देखिए, जब दो साइन पे वर्ग हो तो थीटा बराबर होता है, अभी अभी आपको बताए थे n pi plus minus pi by four, यानी थीटा बराबर होता है n pi plus minus alpha. ये अल्फा का काम करने लगेगा ना पाई बाई फोर, तो n pi plus minus pi by four, n pi plus minus pi by four कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, ये देखिए डी वाले ऑप्शन में है n pi plus minus pi by four, तो इसी पर टिक लगा देंगे। एक बार और समझ लीजिए ध्यान से, अगर कभी आपको साइन स्क्वायर मिले तो स्क्वायर को हटाना नहीं है, अगर इधर वर्ग है तो इसको भी वर्ग के रूप में लिखना है। फिर अंदर वाला सोचिए, वन बाई टू मत सोचिए कि साइन कितने का मान वन बाई टू होता है, ये सोचिए कि साइन कितने का मान वन बाई रूट टू होता है, तो साइन पैंतालीस का मान होता है वन बाई रूट टू, यानी कि sine square pi by four. और अगर साइन स्क्वायर थीटा बराबर साइन स्क्वायर अल्फा हो तो थीटा बराबर होता है n pi plus minus alpha. तो ये हो गया हम लोगों का आंसर। थर्ड क्वेश्चन देखिए, थर्ड क्वेश्चन में है टेन स्क्वायर, और टेन स्क्वायर किसके इक्वल है? थ्री के इक्वल। इस बार फिर आपको मिला है स्क्वायर, तो आप क्या करने वाले हैं, अगर आपको मिला है tan square theta equal to three, तो अगर इधर वर्ग है तो दूसरे तरफ भी वर्ग होना चाहिए। तो तीन को हम लोग लिख सकते हैं करणी में तीन का वर्ग, करणी में तीन का दो बार गुणा करने पर तीन आता है ना। तो अब सोचेंगे कि टेन कितने का मान रूट थ्री होता है, तो आपको याद रखना है कि टेन साठ का मान रूट थ्री होता है। साठ को रेडियन में बदलेंगे तो क्या आएगा? Pi by three. तो टेन साठ का मान होता है रूट थ्री। अब इस पे देखिए वर्ग लगा है, और फिर फार्मूलों की लिस्ट में देखिए, अगर टेन स्क्वायर थीटा बराबर टेन स्क्वायर अल्फा है तो थीटा बराबर होता है n pi plus minus alpha. Alpha की जगह यहाँ क्या रखना है? पाई बाई थ्री। और जो आप ये एन यूज कर रहे हैं वो एक पूर्णांक है, वो एक इंटीजर है। तो अब देखिए n pi plus पाई बाई थ्री ऑप्शन में है कि नहीं, ऑप्शन में है कि नहीं देख लीजिए। N pi plus minus pi by three, ये देखिए बी ऑप्शन में मिल गया, तो इसी बी ऑप्शन को लगा देना है टिक और यही हो जाएगा आपका आंसर। अब अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन है कि फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन है three cot square theta minus one equal to zero, three cot square theta minus one equal to zero. तो अगर ये क्वेश्चन आपको लगाना है, three cot square theta minus one equal to zero, तो देखिए थ्री कॉट स्क्वायर थीटा बराबर कितना होगा, वन, माइनस वन को उधर भेज दीजिए, तो कॉट स्क्वायर थीटा बराबर कितना होगा, वन बाई थ्री। कॉट के लिए तो इस चैप्टर में फार्मूला बना ही नहीं है साहब, कॉट के लिए बना ही नहीं है। तो अगर कॉट कभी आए तो आपको लिख लेना है टेन। सुने ध्यान से, कॉट को लिख लेना है टेन। जब कॉट को टेन लिखेंगे तो ये वन बाई थ्री उल्टा हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा, व्युत्क्रम हो जाएगा इसका। तो वन बाई थ्री का व्युत्क्रम क्या होता है, थ्री। और इधर अगर टेन है स्क्वायर में तो इधर भी स्क्वायर होना चाहिए, तो थ्री को लिखेंगे रूट थ्री का स्क्वायर। और अभी पिछले क्वेश्चन में ये लगा था ना, याद आया, अभी पिछले क्वेश्चन में ये लगा था, तो टेन स्क्वायर थीटा बराबर होगा टेन साठ का मान होता है रूट थ्री, यानी पाई बाई थ्री, इस पे वर्ग लग जाएगा। और अगर टेन स्क्वायर थीटा बराबर टेन स्क्वायर अल्फा हो तो थीटा बराबर होता है n pi plus minus alpha. तो हो गया n pi plus minus pi by three. अब देख लीजिए कि ऑप्शन है कि नहीं। फोर्थ क्वेश्चन हम लोग लगाए हैं, तो फोर्थ क्वेश्चन में आया है n pi plus minus pi by three, ये तो टू एन पाई है, बेकार है ये। हाँ, ये वाला सही है, बी वाले ऑप्शन पे आप लगा देंगे टिक। तो अब, अब फिफ्थ क्वेश्चन लगाते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है सेक थीटा की वैल्यू माइनस टू। तो थोड़ा सा बनाते हैं पहले स्पेस। तो ये हो गया fifth question, sec theta equal to minus two. त्रिकोणमितीय समीकरण में सेक का तो फार्मूला ही नहीं बना है, तो सेक को लिख लेंगे कॉस, और अगर सेक को कॉस लिखेंगे तो ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, माइनस को इधर उधर करने की जरूरत नहीं है। कॉस थीटा की वैल्यू आ गई माइनस वन बाई टू। पहली बार ऐसा हुआ कि आपके सामने निगेटिव है, तो अगर निगेटिव है और ये कौन है कॉस, तो आपको ऐसे सोचना पड़ेगा कॉस की वैल्यू किस किस क्वाड्रेंट में होती है निगेटिव।
सेकंड में और फोर्थ में। कॉस कितने की वैल्यू वन बाई टू होती है? सिक्सटी की। अगर साठ अंश को दूसरे में भेजिए तो एक सौ अस्सी में से इसको घटा देंगे, तो एक सौ अस्सी में घटाएंगे तो कितना बचेगा? एक सौ बीस। यानी कि कॉस एक सौ बीस का मान होता है माइनस वन बाई टू। ध्यान से समझे क्या हुआ है। सबसे पहले आप ये सोचेंगे कि कॉस का मान किस किस चतुर्थांश में निगेटिव होता है। ये देखिए, ये थोड़ा सा हम गलत टिक लगा दिए हैं। कॉस का मान किस किस चतुर्थांश में निगेटिव होता है? सेकंड और फोर्थ में नहीं, वो गलत हो गया। सेकंड और थर्ड में कॉस निगेटिव होता है। पहले में सब धनात्मक होते हैं और चौथे में कॉस और सेक धनात्मक होते हैं। तो कॉस किसमें किसमें ऋणात्मक होता है? दूसरे में और तीसरे में। अब क्या करेंगे, सोचेंगे कॉस कितने का मान वन बाई टू होता है, तो कॉस साठ का मान होता है वन बाई टू। अब इस साठ को दूसरे में भेजेंगे तो एक सौ अस्सी में से घटा देंगे, और तीसरे में भेजेंगे तो एक सौ अस्सी जोड़ देंगे, तीसरे में भेजेंगे तो एक सौ अस्सी जोड़ देंगे। अब देखिए क्या होगा, एक सौ बीस और दो सौ चालीस दोनों ठीक हैं, लेकिन छोटा कौन है? हमको एकदम छोटा से छोटा कोण चुनना है, तो छोटा कौन है? एक सौ बीस। तो हम एक सौ बीस को ले लेंगे और एक सौ बीस को अगर हम बदलेंगे रेडियन में तो पाई बाई एक सौ अस्सी से गुणा कर देंगे। तो देखिए जीरो जीरो कट गया। अब छः दूनी बारह और छः त्रिक अट्ठारह, यानी कॉस थीटा बराबर होगा कॉस एक सौ बीस मतलब two pi by three, two pi by three. अब फार्मूला लगा दीजिए, फार्मूला लगा दीजिए, कॉस थीटा बराबर कॉस अल्फा है, ये अल्फा काम करेगा, तो थीटा बराबर फार्मूला याद करके तब पढ़िए, two n pi plus minus alpha यानी two pi by three. Cos theta बराबर कॉस अल्फा हो तो थीटा बराबर क्या होता है? Two n pi plus minus pi by two pi by three मतलब अल्फा। तो अब देखिए कौन सा ऑप्शन, कौन सा विकल्प में ये आपको मिल रहा है, two n pi plus minus two pi by three पहले वाले विकल्प में ही मिल गया, यानी फर्स्ट ऑप्शन पे आप लगा देंगे tick. Question number six, question number six है three cosec square theta equal to four, और यहाँ से थीटा का व्यापक मान निकालना है। तो three cosec square theta equal to four, three Cosec square theta is equal to four. तो सबसे पहले क्या करना है, कोसेक स्क्वायर थीटा बराबर होगा फोर बाई थ्री, ये स्क्वायर है। अब कोसेक के लिए तो इस चैप्टर में फार्मूला ही नहीं है, तो कोसेक को हम किसमें बदलेंगे, साइन। तो साइन स्क्वायर थीटा जब लिखेंगे तो ये उल्टा हो जाएगा, यानी हो जाएगा थ्री बाई फोर। अब अगर इधर वर्ग है, इधर अगर वर्ग है तो इधर भी वर्ग होना चाहिए, तो थ्री को रूट थ्री और फोर को टू का लिख सकते हैं होल स्क्वायर। अब अगर इधर साइन स्क्वायर है तो इधर भी साइन स्क्वायर होना चाहिए, तो हम सोचेंगे साइन कितने का मान रूट थ्री बाई टू होता है, तो साइन साठ का मान रूट थ्री बाई टू होता है, सब लोग जानते हैं। तो साइन साठ लिखना है, साठ मतलब पाई बाई थ्री, साठ मतलब रेडियन में लिखेंगे पाई बाई थ्री, और इस पर क्या है वर्ग। अब अपने फार्मूलों की लिस्ट चेक करेंगे तो पता चलेगा कि अगर साइन स्क्वायर थीटा बराबर साइन स्क्वायर अल्फा हो तो थीटा बराबर होता है n pi plus minus alpha, plus minus alpha, यानी पाई बाई थ्री। तो कौन से ऑप्शन पे टिक लग जाएगा, n pi plus minus pi by three. तो देखा जाए n pi plus minus pi by three कौन सा विकल्प है, तो ये सी वाला विकल्प है, सी वाले विकल्प पे टिक लग जाएगा। ठीक, अब सातवां क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन है कोसेक थीटा माइनस टू हो, कोसेक थीटा हो माइनस टू, तो अब इसको लगाया जाए। अगर कोसेक थीटा है माइनस टू तो कोसेक थीटा है माइनस टू, तो कोसेक के लिए तो फार्मूला ही नहीं बना है, क्योंकि साइन कॉस और टेन से ही काम चल जाता है, तो क्या जरूरत है कोसेक का फार्मूला बनाने का। तो इसको हम लोग कन्वर्ट करेंगे साइन में, साइन थीटा हो गया माइनस वन बाई टू। अब सोचेंगे कि साइन कितने का मान माइनस वन बाई टू होता है, तो उसके लिए चतुर्थांश का प्रयोग करेंगे। अब आप ये बताइए कि साइन जो होता है वो किस किस चतुर्थांश में निगेटिव होता है।
साइन निगेटिव होता है तीसरे और चौथे में। अब ये बताइए कि साइन कितने का मान एक बटे दो होता है? तो साइन तीस का मान होता है एक बटे दो। अब तीस को अगर तीसरे में भेजेंगे तो इसमें एक सौ अस्सी जोड़ देंगे, और अगर इसको चौथे में भेजेंगे तो इसको तीन सौ साठ में से घटा देंगे। तो जब तीन सौ साठ में से घटाएंगे तो बचेगा तीन सौ तीस। लेकिन चौथे में भेजने का एक और तरीका है, एक और तरीका है। चौथे में भेजने के लिए हम इस कोण को माइनस में ले लेंगे तो ये कितना हो जाएगा, माइनस तीस। अब कुछ लोग दो सौ दस लेके निकाल लेंगे, कुछ लोग तीन सौ तीस लेकर मान निकाल लेंगे, कुछ लोग माइनस तीस लेकर निकालेंगे, तो सबका आंसर थोड़ा अलग-अलग दिखाई देगा। आप अपने ऑप्शन में देखिए, एक बार चेक कीजिए अपने ऑप्शन में कौन सा क्वेश्चन था, सेवेंथ वाला। ये देखिए, ये जो कोण दिया गया है, कोण जो आपको दिया गया है वो प्लस माइनस, ये छोटे-छोटे कोण दिए गए हैं, pi by three, pi by six, pi by six, pi by six, ये सब कोण दिए गए हैं। तो आपको क्या करना है, आपको ये माइनस वाला ले लेना है, माइनस तीस को ले लीजिए, ये जो है, हाँ यहाँ पे वाला सॉल्व कर रहे थे, तो आप ले लीजिए माइनस तीस को। तो अब देखिए साइन थीटा बराबर साइन माइनस तीस, तीस का मतलब होता है पाई बाई सिक्स, तीस का मतलब पाई बाई सिक्स। और अब फार्मूला लगा दीजिए, साइन थीटा बराबर साइन अल्फा हो तो थीटा बराबर होता है n pi plus minus one पे पावर एन अल्फा, अल्फा का मान होगा माइनस पाई बाई सिक्स। क्या समझे, साइन थीटा बराबर साइन अल्फा हो तो थीटा बराबर होता है n pi plus minus one पे पावर एन अल्फा, अल्फा की जगह माइनस पाई बाई सिक्स। अब ध्यान से सुनिए, ये जो माइनस है और ये जो माइनस है उनका कुछ नहीं हो सकता क्योंकि इस माइनस वन पे पावर लगा है एन। लेकिन यहाँ पर जो आप प्लस देख रहे हैं, ये वाला प्लस और ये माइनस, ये दोनों मिलकर माइनस हो जाएंगे, तो माइनस वन पे पावर एन और पाई बाई सिक्स।
तो 210 अगर विकल्प ऐसा है कि उसमें बड़े बड़े कोण दिए गए हैं 210 टाइप का, तो 210 लेके निकालना पड़ेगा। अगर छोटा छोटा कोण दिया है, पाई बाई सिक्स अक्सर दिख रहा है ऑप्शन में, तो इस माइनस तीस को लेकर मान निकालना पड़ेगा। तो अब देखा जाए एन पाई माइनस हमारे विकल्प में है कि नहीं, तो हम लोग लगा रहे थे क्वेश्चन नंबर सात, तो n pi plus minus minus one पे power n pi by six, ये देखिए फोर्थ वाला जो ऑप्शन है वही सही है। तो इस तरह से सात क्वेश्चन हम लोग लगाए, छोटे-छोटे वीडियोज बन रहे हैं, आप उनको देखिए। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो दो तीन वीडियो देखिए, कम टाइम है तो भी आप एक-एक वीडियो भी अगर रोज़ देखते रहें तो आपकी तैयारी हो जाएगी। अब मिलते हैं अगले वीडियो में क्वेश्चन नंबर एट के साथ।